वेल दोस्तों, रियल्मी का एक नए स्मार्टफोन, रियल्मी C33, यह इंडिया के अंदर बहुती जल्दी, यानि के 6 तारीकों दोपायर 12 बजे लाँच हो जाएगा, और यह स्मार्टफोन दोस्तों ज्यादा महेंगा नहीं है, 12,000 रुपे का स्मार्टफोन है, और रियल्मी C33, यह दोस्तों लुकिंग के अंदर, डिस्पलें के अंदर इन्होंने काफी अच्छा काम किया, लेकिन परफोर्मेंस में एक कैमरा के अंदर इन्होंने काफी जिग-जेग रखा है, तो चलिए दोस्तों बात करते हैं, रियल्मी C33 के बारे में, देखते हैं कि unboxing, review, comparison, giveaway के लिए चैनल को subscribe कीजिए, bell icon call पर set कीजिए ताकि आने वाली वीडियों आप तक सबसे पहले पहुन जाए चलिए दोस्तों बात करते हैं फोन के build quality की in hand feel की ये smartphone लगबग 187 gram का होगा 8.3 mm ये थिन होगा पीछे एकदम plastic, plastic का frame लेकिन ये smartphone दोस्तों एकदम boxy बनाया गया है जो भी आया था ना, Realme का 9i उसके जैसा यहां पर cutout दिया गया है और ये look like iPhone या फिर feel like iPhone एकदम flat as is, एकदम flat ये दोस्तों इहां पर build के अंदर काफी तगड़ा काम किया गया है और ये smartphone दोस्तों budget के अंदर है न तो यहां पर आपको SD card का slot मिल जाएगा 3.5mm jack मिल जाएगा side mounted sensor मिल जाएगा single speaker मिल जाएगा यानि कि दोस्तों 12,000 की segment में budget smartphone Realme C33 यहां पर ports and button या फिर हम बात करते हैं build quality की कोई तरह के दिक्कत नहीं आने वाली है GPS LCD panel 60 Hz के साथ में यह दोस्तों काफी basic सी है यहां पर bezel, chain या फिर water drop यह जाए से आना बड़े नजर आते हैं इसलिए यहां पर आपको 83% का screen to body ratio मिल जाएगा 400 ppi की pixel density और इसी के साथ में 400 nits के आपको brightness peak दी गई है 444 काफी आ गया ना यह display दोस्तों अगर हम बात करते हैं media watching की, content watching की आपका एक ठीक ठाक काम यहाँ पर करवा देगी बाकि दोस्तों यह display बजट के हिसाब से थोड़ा सा down है अगर इसे 90 years कर दिया जाता तो और अच्छा काम यहाँ पर हो सकता था लेकिन फिलहाल आपको ओना एक ठीक ठाक average quality निकाल के दे देगी चलिए दोस्तों बात करते हैं performance के बारे में, specs के बारे में यह smartphone contain करेगा Unisoc का T612 जो कि दोस्तों काफी जादा basic सा है 1.8 GHz तक इसकी peak clock speed जाती है और अगर हम बात करते हैं 3 GB का, 4 GB का यहाँ पर दोस्तों variant मिलने वाला है आज के टाइम के अंदर भी 3 GB का variant यह दोस्तों पता नहीं कहां exist कर पाएगा हाँ, यह अच्छी बात है कि यह smartphone आपको Android 12 पर मिलेगा, लेकिन pre-installed app, blotware यह आपको दिये जाएंगे Facebook, Instagram, Twitter इनके लिए काम कर देगा, लेकिन मैं इसे higher use के लिए या फिर gaming के लिए बिल्कुल भी recommend नहीं करूँगा, यह smartphone दोस्तों सिर्फ आपका एक daily life का काम करवा देगा, Unisoc P 612, Realme C30 3 के अंदर, चलिए दोस्तों बात करते हैं कैमरा के बारे में और कैमरा दोस्तों, अगें 12000 के अंदर काफी ठीक ठाक से हैं 50 Megapixels का main sensor और 2 Megapixels का कोई other sensor ठीक है, और 8 Megapixels का selfie camera, यहाँ पर दोस्तों 8 का selfie camera, यहाँ पर हम बात करते हैं 2 Megapixels का other sensor, यह आपका real life के अंदर उतना बहतर काम नहीं कर पाएंगे एक main sensor, 50 Megapixels का यह आपको 12000 के जैसी quality निकाल के दे देगा 4K, यह तो दोस्तों यहाँ पर होना नहीं है बहुती सीधी सी बात है, यहाँ पर आपको FHD 30 फ्रेंट पर सेखने ही recording मिल जाएगी और camera दोस्तों, देखिए sensor हमारे सामने और हमें पता दोस्तों की 12000 के अंदर आपको एक decent camera quality ही मिलती है एक बढ़िया camera quality नहीं मिल पाएगी लेकिन हाँ, जो भी है, जैसा भी है आपको मेरे तरफ से इसकी launch के बार में complete camera testing देखने को मिल जाएगी make sure, subscribe with bell icon तक वीडियो आए, तो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, यह smartphone contain करता है 5000 mAh की battery जो की काफी decent है, और in the box 18 watt का charger, जो कि आपके smartphone को लगबग, डेड़ पॉने 2 घंटे के अंदर पूरा charge कर देगा यानि कि 12000 रुपे के अंदर build quality यहाँ पर काफी तगरी है उतनी भैतर quality नहीं दे पाएगा यानि कि 12000 रुपे के अंदर यह smartphone आपका एक decent काम करवा देगा, यानि कि आपको online class लेनी है, और आपको आपका ज़्यादा heavy task नहीं है, बस ठीक्टा काम है WhatsApp, Facebook, Instagram का, media watching यहाँ पर ठीक्टा हो जाएगी क्योंकि display है तो सही ना एक अच्छी कासी display यहाँ पर है IPS LCD जो की range के अंदर 12000 की range के अंदर justify कर सकती है 6 तारिक को launch मोने के बाद में दोस्तों आपको मेरी तरब से इसकी complete testing के वीडियो मिल जाएगी make sure अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कीजिए वीडियो दोस्तों आपने आँ तक देखे वीडियो को लाइक कीजिए नए हैं सब्सक्राइब कीजिए मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में keep watching, keep sharing, जैहन